हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में सुपर कमांडो ध्रुव की अगली कॉमिक्स, उड़ती मौत। तूने लेडी बर्ड के काम में अड़ंगा डालकर अपने जीवन की सबसे बड़ी भूल की है और आखिरी भी। अब मैं तुझे छोड़ने जा रही हूँ और तेरा बदन ज़मीन से टकराएगा और तेरे चीथड़े पूरे राजनगर में बिखरे नज़र आएँगे। अब ध्रुव भी क्या करे जब परों पर फड़फड़ाती आए उड़ती मौत। रात के अंधेरे में काला आकाश परिंदों से खाली रहता है। उड़ते हैं तो सिर्फ़ वे पक्षी जिनका या तो इस काम के लिए या तो जिनको या तो इस काम के लिए सधाया गया हो और या उनको जानबूझकर उड़ाया जाए। काले आसमान पर दो परिंदे, एक शिकार और दूसरा शिकारी, और उन पर नज़र रखे हुए कुछ लोग। बालू, अपने कबूतर पर कोई बाज हमला कर रहा है। बाज? फिर से बाज? लेकिन रात के समय बाज कहाँ से आ गया? लड़ाई छोटी सी थी, बाज के सामने कबूतर कब टिक पाया है, और वह भी तब जब बाज मामूली बाज नहीं हो। हमारा कबूतर गिर रहा है, घायल हो गया है, उस पर नज़र रखो, देखो कि वहाँ कहाँ पर गिरता है, उसको पकड़ना बहुत ज़रूरी है। गाड़ी गिरते कबूतर की तरफ़ दौड़ पड़ी, लेकिन कबूतर की किस्मत में ज़मीन पर गिरना नहीं लिखा था। अरे ये क्या? ये तो सफ़ेद कबूतर है, पालतू कबूतर, ये घायल हो गया है, लेकिन इसके पैर पे, पैर में ये पैकेट कैसा बंधा हुआ है? ये पैकेट हमारा है लड़के, हमको ये पैकेट दे दो, बदले में कबूतर तू रख ले। कौन हो तुम लोग? इस पैकेट में ऐसा क्या है? इस पैकेट में बंद है तेरी मौत। बिना किसी चेतावनी के नाले तन गई और गोलियाँ हवा में उड़ने लगी। गुंडे किसी भी कीमत पर पैकेट को पाना चाहते थे, किसी भी कीमत पर, और यह कीमत वे सूद सहित चुका रहे थे। इस लड़ाई को बड़े ध्यान से देखा जा रहा था। ये गलत हो रहा है, इस तरह तो ये चारों मिलकर भी इससे पैकेट नहीं छीन पाएँगे, और जब तक ये पैकेट हासिल नहीं करेंगे तब तक ये अपने अड्डे पर जाने की हिम्मत नहीं करेंगे, और ये मैं नहीं चाहती। और इस बार उसका निश... एक हाथ हिला और मौत एक बार फिर हवा में उड़ चली, और इस बार उसका निशाना था सुपर कमांडो ध्रुव। ओ ये बाज! ध्रुव के गले से आवाज़ उभरी। भाषा बाजों की ही थी, लेकिन न जाने क्यों वह बाज को सुनने को तैयार ही नहीं था। और ध्रुव जानता था कि बाज अपने शिकार को कभी नहीं छोड़ता। गुंडे मौका ताड़ रहे थे। कबूतर उठा मोरंग और भाग ले यहाँ से। ध्रुव के संभल पाने से पहले गुंडे कबूतर सहित हवा हो लिए। ध्रुव बाज से जूझ रहा था और ट्रेंड बाज धीरे धीरे उस पर हावी होता जा रहा था। ये मेरी आँखें निकालना चाहता है, इसे रोकने के लिए मुझे इस, पहले इसकी आँखें बंद करनी होंगी। ध्रुव ने एक झटके से मोटरसाइकिल के हैंडल का कवर खींच लिया और कवर बाज की गर्दन तक चढ़ा जा चढ़ा। जब तक बाज संभलता, ध्रुव के शक्तिशाली हाथ मोटरसाइकिल का क्लच वायर खींच चुके थे और बाज के पंजे फंदे में फंस चुके थे। अब बाज बेबस था। ओह, वे गुंडे कबूतर को लेकर निकल गए, निकल लिए। पर आखिर ये चक्कर था क्या? जब तक मैं समझ पाया हूँ उस पैकेट में, जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ उस पैकेट में हीरोइन थी, खतरनाक और महँगी नशीली दवा। खैर, सबसे पहले तो मोटरसाइकिल को दुरुस्त किया जाए। ध्रुव का ख्याल सही था। बाल बाल बचे गुरु, अगर ध्रुव समझ जाता कि हम कबूतरों के जरिए हीरोइन को इस देश के अंदर लाते हैं तो हमारा राज खुल जाता।
और बॉस हमको कभी ज़िंदा नहीं छोड़ता। किस्मत थी जो बच गए, भला उस बाज का, लेकिन राज तो खुल चुका था, ध्रुव के सामने भी और उस रहस्यमयी आकृति के सामने भी। ध्रुव के दिमाग में सवालों की बाढ़ बह रही थी, लेकिन जवाब कहीं से नहीं मिल रहे थे। Commando headquarter. Hello captain, कहो करीम, कोई नई खबर आई? खबरें तो आती रहती हैं कैप्टन, देखो कंप्यूटर स्क्रीन पर कुछ फ्लैश हो रहा है। दक्षिणी राजनगर के एक फार्म हाउस में भीषण आग, दो लोगों के मारे जाने की आशंका, आग के कारण का अभी तक पता नहीं। पीटर ने ये न्यूज़ जाकर कवर की थी, लेकिन उसको कुछ खास पता नहीं चला। अरे हाँ, ये तो मैं तुमको बताना ही भूल गया। हमारा नया एडवांस कंप्यूटर सिस्टम तैयार हो गया है। इसमें राजनगर के अलावा पूरे देश के सारे ज्ञात अपराधियों के पूरे डिटेल भरे हुए हैं। गुड, शायद इससे मुझे कुछ अपराधियों का पता मालूम करने में मदद मिले, लेकिन मुझे सिर्फ़ उनका हुलिया पता है। उससे तो अपराधियों का पता करने में बहुत समय लगेगा और मेरे पास इतना वक्त नहीं है। कुछ समय नहीं लगेगा कैप्टन, कंप्यूटर सारा काम खुद करेगा। तुम सिर्फ़ इस माइक में उन लोगों का हुलिया बोलते जाओ, कंप्यूटर वह हुलिया सुनकर उनके चित्र स्क्रीन पर अपने आप बना देगा। ध्रुव माइक पर अपराधियों का हुलिया बोलता चला गया। छोटी नाक, हल्की बड़ी दाढ़ी और मूछें, और स्क्रीन पर अपराधियों का चित्र उभरता चला गया और साथ ही उनके बारे में जानकारी, सारी जानकारी भी। कुछ देर बाद, कुछ ही देर बाद ध्रुव की मोटरसाइकिल अपनी मंजिल की तरफ़ तेज़ी से बढ़ रही थी, लेकिन ध्रुव का काम तो कोई और पूरा करने जा रहा था। आज शैतान उन अपने साथ था, सच में, वरना super commando ध्रुव के हाथों से बचकर निकल पाना मज़ाक नहीं है। चल रे, बॉस को फ़ोन मिला। बॉस को बता दूँ कि आज तो उनके दुश्मन बाज नहीं हमको बचा। बाज? तो दो बाज उधर उधर भी बैठे हैं, पर पर इनकी गर्दन में क्या लटक रहा है? मुझे तो डायनामाइट की छड़ें लगती हैं, पर क्यों? जवाब मिलने के पहले ही एक नया सवाल खड़ा हो गया। कौन हो तुम? लेडी बर्ड। और अब तुम ये पूछोगे कि मैं क्या चाहती हूँ? जवाब है, तुम लोगों की जान। अब तक बंदूकें अपनी अपनी जगह से बाहर आ चुकी थी। एक धमाके के साथ पहले गुंडे के चीथड़े उड़ गए, साथ ही साथ बाज के भी। अब अब तक बंदूकें अपनी अपनी जगह से बाहर आ चुकी थी और गोलियाँ हवा में उड़ने लगी थी। निशाना लेडी बर्ड का जिस्म था, लेकिन गोलियों के साथ ट्रेंड बाज भी हवा में लपक चुके थे। एक भी गोली लेडी बर्ड के शरीर तक नहीं पहुँच पाई। अब उसने गुंडों को दर्दनाक मौत देने की ठान ली थी। सुई जैसी नुकीली और ब्लेड जैसी तेज चोंचें एक शरीर में आ धसी। चीखों से कमरे की दीवारें हिलने लगी और दूसरे गुंडे उसने भय से आँखें बंद कर ली, लेकिन पलकें भी हाड़ मांस की ही बनी होती हैं। पंजे पलकों को छेदते हुए गहराई तक जा धसे और गले से उबली चीख के रुक पाने से पहले ही और दूसरे गुंडे के पैर भय से जड़ हो गए। मौत उसकी तरफ़ लपक रही थी। डायनामाइट की एक लंबी छड़ उसकी गर्दन पर भी आकसी और गुंडे का बदन हवा में उड़ता हुआ दीवार से टकराने के लिए बढ़ चला। एक सेकंड बाद धमाके के साथ शरीर के चीथड़े बिखर जाने थे, लेकिन उसका शरीर दीवार तक नहीं पहुँच पाया। super commando Dhruv भी गुंडों तक आ पहुँचा था। तू यहाँ पर भी मरने आ गया? तुम जो कोई भी हो, मुझे पहचानती हो, पर कैसे? हम पहले मिले हैं क्या? वह तेरी किस्मत थी कि हम पहले नहीं मिले, और अब ये तेरी किस बदकिस्मती है कि लेडी बर्ड से तेरा सामना हो गया। हट जा मेरे रास्ते से, वरना तेरा हाल भी इन कमीनों जैसा हो जाएगा। मैं जानता हूँ कि ये सभी नशीली दवाओं के तस्कर हैं, लेकिन इनसे तुम्हारी क्या दुश्मनी है? और इनको सजा देने का हक तुमने, तुमको किसने दिया? ओह, वह भाग रहा है। ले, लेडी बर्ड डैंग डैंग पार्टी की तरफ़ लपकी, लेकिन ध्रुव बीच में आ गया। वह जानता था कि अगर डैंग पार्टी लेडी बर्ड के हाथ लग गया तो उसका क्या हाल होगा। लेडी बर्ड के संभलने से पहले डैंग पार्टी टूटे दरवाजे से गायब हो चुका था और अब लेडी बर्ड का कहर ध्रुव पर टूटने वाला था। ओह, इसमें तो अमानवीय ताकत है। मैं इसके पंजों को अपनी आँखों की तरफ़ बढ़ने से नहीं रोक पा रहा हूँ। अब एक ही रास्ता है कि इसकी ताकत का इस्तेमाल इसी के खिलाफ किया जाए। इसकी ताकत इसके पंख हैं, लेकिन ये पंख असली हैं। इसके शरीर पर बाजू जैसे पंख कैसे निकल आए? जहाँ तक मैं समझ पा रहा हूँ, इसकी इस हालत और हीरोइन के इन तस्करों में ज़रूर कोई संबंध है। और बगैर वह संबंध पता लगाए, आह! एक करारे वार से ध्रुव ज़मीन पर आ गिरा और दो तरफ़ से मौत उसकी तरफ़ लपक पड़ी। मुझे पूरा यकीन है कि ये बाज भी मेरी भाषा नहीं समझेंगे और इनका मुझसे टकराने का नतीजा मेरी निश्चित मेरी निश्चित मौत है। मुझे आखिरी समय तक इनके पास आने का इंतज़ार करना होगा और आखिरी समय पर इनके रास्ते से अलग हट जाना होगा ताकि ये दोनों बाज आपस में ही टकरा जाएँ। टकरा कर धमाके से जड़ उड़ ध्रुव रास्ते से तो हट गया, लेकिन धमाके की लहरों ने उसके पूरे शरीर को हवा में उछाल दिया। उसका दिमाग कुछ पलों के लिए शून्य हो गया और लेडी बर्ड को अपने शिकार के पीछे जाने का मौका मिल गया। इतनी देर में डैंग से बिल्डिंग से बाहर निकल पाया था। अपनी तरफ़ झपटती मौत को देखकर उसने फिर से अंदर लपकना चाहा, लेकिन बच नहीं सका। सांस उसके गले में ही अटक कर रह गई। वह चीखना चाहता था, मगर चीख नहीं पाया। सरसराती हवा में एक ठंडी आवाज़ सरसराई। अब जो कुछ भी मैं पूछूँ साफ़ साफ़ बताता जा। अगर जरा सी भी झूठ बोलने की कोशिश की तो तेरे और ज़मीन के बीच में सिर्फ़ हवा होगी। बताऊँगा, बता दूँगा, पूछो पूछो। डैंग खामोशी से सारे सवाल सुनता चला गया और जवाब अपने आप उसके गले से फिसलने लगे। बस मैं और कुछ नहीं जानता। तो तेरा काम अब खत्म हो गया और तेरी ज़िंदगी भी। एक चीख हवा में खिंचती चली गई। ज़मीन तक पहुँच पाने से पहले ही डैंग पार्टी का हार्ट फेल हो चुका था। ध्रुव के लिए एक नया रहस्य खड़ा हो गया था, लेडी बर्ड। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं super commando ध्रुव की कॉमिक उड़ती मौत के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।